Champs Space Telescope अपने चान्द की Dark Side पर एक बहुत परा structure द्रियाफ करके सब को हिरान कर दिया है आगर उस structure में ऐसी क्या बात है जिसको आज से पहले कभी नहीं देखा गया लेकिन Champs Space Telescope अपने उस structure को देख लिया आज इसके बार में बात करेंगे तो पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा वीडियो शुरु करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राब करके इस वीडियो को लाइक और शेर ज़रू करें किई दोस्तों जब आप हमारे चैनल को सबस्क्राब, लाइक और शेर करते हैं तो हमारा होसला भड़ता है चेम्स पेस टेलिसकोब अपने चांद की डार्ख साइट पर एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर फंड किया है असल में ये स्ट्रक्चर चांद की क्रस्ट है साइसान को कहना है कि चांद की फार साइट की क्रस्ट सामने वाली साइट की क्रस्ट से ज्यादा मजबूत है कहा जाता है कि जब अर्बो साल पहले जमीन और चांद पर अस्टरोड की पारश हुई थी तो सामने वाली साइट की क्रस्ट फट गई थी जिससे सामने वाली साइट के अंदर का लावा बाहिर आकर सता पर फैल गया जिससे चांद की सता जल गई और सामने वाली साइट की जमीन फ्लैट हो गई अगर आप चांद की सामने वाली साइट को देखें तो इस पर आपको ये ब्लैक कलर का निशान दखाई दे रहा होगा असल में ये चांद की चली हुई सदा है जिसे लूनर मारिया कहते हैं लेकिन चांद की डाक साइट की क्रस्ट नहीं फटी लेकिन जब अस्ट्रोट की पारश चांद की डाक साइट पर हुई तो चांद की डाक साइट की क्रस्ट नहीं फटी जिसकी वज़ा से चांद की डार्क साइड फ्लैट नहीं है बलके वहाँ बहुत बड़े बड़े क्रेटर मजूद हैं जो इस बात का सबूत देते हैं कि चांद की डार्क साइड नहीं फटी और चांद की डार्क साइड सामने वाली साइड से ज्यादा मस्बूत है साइंटिस्ट का कहना है कि चांद की टार्क साइड सामने वाली साइड से इसलिए भी मजबूत है कि जब चांद बना था तब एक नहीं बलके दो चांद बने थे और दूसरा चांद बैक साइड पर जाकर मर्च हो गया जिसकी वज़े से Dark Side सामने वली Side से ज्यादा मसभूत है और इस स्टॉट की टक्कर से सामने वली Side पर Crack आ गया जबके Dark Side पर Crack नहीं आया ये बात भी मैं आपको बता दूँ कि आप सरुजू अलेहवालीवसलम ने चांद की तर फिजारा किया और अला के हुकम से Champ 2 हिصों में तक्सीम हो गया हैं चांट पर Cracks की Pix भी मजूद है जिनको आप अपनी सक्रीन पर देख सकते हैं लेकिन इन Cracks की वज्या साइंस दान कुछ और ही बताते हैं लेकिन हकीकत में जब आपने Champ की तरफ इसारा किया और ये हाथ स्टील से बने हुए थे जो देखने में इंसानी हाथ जैसे लग रहे थे इन हाथों को पहली पार 1960 में भी देखा गया था उस वक्त लोगों को लगा कि शायद ये एलियन रिपोर्ट के हाथ हों लेकिन किसी को नहीं पता कि ये हाथ किसके हैं और ये चांद पर कहां से आए ये भी हो सकता है कि ये एक एलियूजन हो लेकिन अब इसके बारे में किसी को नहीं पता साइसन कई चीजों से चांद की स्टड़ी कर रहे हैं चिन में स्पेस मिशन से, जमीन पर लगे टेलिसकॉप से और चेम स्पेस टेलिसकॉप से लेकिन चांद को सबसे ज्यादा डिटेल से स्टड़ी चेम स्पेस टेलिसकॉप से किया जा रहा है इसने 2022 में चांद की डार्क साइड की बहुत डिटेल तस्वीरों को कैप्टर किया क्यूंकि इसके अंदर नियर इंफरेरट कैमरा और मिट इंफरेरट कैमरा लगा हुआ है इन दोनों कैमरों से किसी भी चीज की डिटेल तस्वीर खिंची जा सकती है चेम्ट की तस्वीर में हम डार्क साइड पर बहुत ज़्यदा क्रेटर को देख सकते हैं जबकि चांद की सामने वाली साइड पिलकुल फलैट है इसके पाद 2023 में चेम्ट स्पेस टेलिसकॉप ने चांद की डार्क साइड पर एक मेंटीरियल को फाइंड किया यह ऐसा और्गैनिक मिनरल है जो चांद की सामने वाली साइड पर मजूद नहीं है इस नए माटीरियल से हमें पता चलता है कि चांद की डार्क साइड पर ऐसी बहुत सारी चीज़े चुपी हुई है चिनके बारे में हमें नहीं पता साइस्थान को मताबक चांद की इस साइट को स्टडी करने से ये पता चल सकता है कि अल्ला ने चांद की फॉर्मेशन कैसे की लेकिन ये तब ही पता चल पाएगा जब अल्ला का हुकम होगा इसके बाद 2023 के मिड में चांद की सता पर एक लास जैसी चीज दिखाई थी जिसे चाइना के यू टू टू रोवर ने फाइंड किया था जिसका टायर मीटर एक से टू पन फाइव सेंटी मीटर के दर्मियान था साइसान को मताबक ये चीज अर्बो साल पहले चांद पर फटने वाले वोलकेनिस की वज़ा से बनी होकी और ये चीज किसी एस्टरोड की टकर से बनी होकी इस तरह की चीज़ को study करने से साइसान चांद पर 80 साल पहले फटने वाले वोलकेनेस के पारे में चांद सकते हैं जीम स्पेस टेलिसकोप से चांद की डार्क साइड को study करना आने वाले स्पेस मिशन के लिए बहुत ज्यादा एहम है जैसे के मैंने बताया कि चांद की डाक साइड पर बहुत बड़े बड़े क्रेटर्स मजूद हैं इन में कुछ क्रेटर्स इतने कहरे हैं कि वहाँ पर अर्बो सालों से सुरज की रोशनी नहीं पहुँच पाई जिसकी वज़ा से साइसान को लगता है कि चांद की उस साइड पर पानी परफ की फॉर्म में मजूद हो सकता है लेकिन वहाँ इतना ज्यादा अंधेरा है कि साइसान किसी भी रोवर से या किसी स्पेस्क्राफ्ट से या किसी सैटलाइट से उस पानी को असानी से नहीं फाइंड कर सकते लेकिन चांद पर मजूद क्रेटर्स में पानी को find कर सकें और इससे हमें चांद पर पानी की direct location के बारे में भी पता चल सकता है अगर GM Space Telescope ने चांद पर पानी को find कर लिया तो ये NASA के लिए बहुत परी discovery हो की असल में GM Space Telescope के अंदर ऐसी technology लगी है जिसे वो उन चीज़ों को भी देख सकता है जिनको कोई ARM Telescope नहीं देख सकता ये बादलों के पार चीज़ों को असानी से देख सकता है आप इस तस्वीर को देखें इसे Hubble Space Telescope ने खींचा है और इस तस्वीर को GM Space Telescope ने खींचा है Hubble की तस्वीर में बादल दिखाई दे रहे हैं जबके GM Space Telescope की तस्वीर में बादलों से भी आगे चीज़ें क्लियर दिखाई दे रही हैं यानि Hubble Space Telescope बादलों से भी आगे देख सकता है इसके इलावा ये ऐसी रोशनी को भी देख सकता है जो गाइब हो चुकी है असल में जब किसी चीज़ें रोशनी निकल कर स्पेस में ट्रावल करती है तो aux space में बहुत स्यादा ट्रावल करते करते stretch होती जाएगी stretch होते होते वो infrared हो जाएगी और गाइब हो जाएगी जिसे आम टेलिसकोप नहीं देख सकता लेकिन उस रोशनी को Gem Space Telescope असानी से देख सकता है इसलिए अगर चांट पर किसी crater में पानी हुआ तो Gem Space Telescope उसे असानी से Find कर सकता है इस वक्त China का Chang's 6 mission चांट पर लेंड हो चुका है इस mission से भी हमें चांट की Dark Side के बारे में बहुत कुछ पता चल सकता है ये मिशन चांद पर रॉक्स को कलेक्टर के स्पेस में मजूद और्बाइटर तक फेजेगा और फिर वो और्बाइटर इन सेंपल्स को जमीन पर फेजेगा और ऐसा पहली बार होगा जब चांद की डार्क साइट की मट्टी को स्टेडी किया जाएगा और उससे साइसान को चांद की डार्क साइट के बारे में बहुत कुछ पता चल जाएगा और ये भी पता चल जाएगा कि क्या चांद की डार्क साइट पर पानी के अलमेट मजूद है या नहीं इसके अलबाब पाकिस्तानी सैटलाइट को भी चांद के और्बिट में भीजा किया था लेकिन अभी तक उसने सिर्फ कुछी तस्वीरों को जारे किया है उसके पारे में निव अप्डेट्स नहीं आ रही हम काफी दिनों से इसकी अप्डेट को देख रहे हैं लेकिन इसके रिलेटेड हमें कोई अप्डेट नहीं मिल रही स्टार्टिक में इसने कुछ तस्वीरों को भेचा था चिनकों मैं एक्स्प्लेन कर चुका हूँ चांद हमारा नैचुरल सैटलाइट है इसकी वज़ा से हमारी जमीन एक स्टेबर अफ़तार से अपने एक्सिस पर घूम रही है जिसकी वज़ा से हमारी जमीन पर पारा खेंटो का दिन और पारा खेंटो की रात होती है और इसी चांद की वज़ा से हमारी जमीन पर मुक्तले मौसम बनते हैं और इसी की वज़ा से समुंदर में लहरे एक स्टेपर अफ़तार से चलती हैं इसलिए इसके बारे में स्टडी करना हमारे लिए बहुत ज्यादा ज़रूरी है तो दोस्तों ये थी आज की शांदार वीडियो आपके कैसी लगी नीचे कॉमर्स करके ज़रूर बताएं अगर आपको ये वीडियो सच में अची लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर लास्मी करें मिलते हैं एक और शांदार वीडियो में अपना बहुत सारा ख्यार रखें अलाहाफीज